ओके, आज मैं आपको free Fire की कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिसका यूज करने पे आपके हेडशॉट्स काफी आसानी से लगने लगेंगे, आपका मूवमेंट स्पीड, ग्लोअल स्पीड भी काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। एंड अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है तो इनसे आपको लैग से भी छुटकारा मिल जाएगा। यानी कि आसान भाषा में कहे तो इन सारी सेटिंग्स का सही तरह से यूज करने पे आप एक बहुत ही ज्यादा प्रो प्लेयर बन जाओगे। तो जब आपके गेम के सेटिंग सही रहेंगे तो हो सकता है आपको रियल लाइफ में भी सेटिंग मिल जाए, समझ रहे हो ना। तो जिसको जिसको अपना सेटिंग करवाना है, वो सॉरी सॉरी जिसको जिसको भी अपना गेम प्ले इंप्रूव करना है वो इस वीडियो को पूरे लास्ट तक जरूर देखना। एंड वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक सरप्राइज भी है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहले देखो गेम खेलने के लिए जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है वो है हमारा custom HUD and control settings. हम सभी का अपना अपना एक अलग सा कस्टम हड होता है जिसमें हम कंफर्टेबल फील करते हैं। एंड जब हमारे कंट्रोल सेटिंग्स या फिर कस्टम हड बिगड़ जाते हैं गेम को दोबारा इंस्टॉल या फिर अपडेट करने के बाद, तो वहाँ पे दोबारा हमें अपना पुराना हड बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा टाइम लग जाता है एंड ये बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है। तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए आपको यहाँ पे बेसिक सेक्शन में आके जो सेटिंग सिंक है ना, यहाँ पे आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है। इससे आपके जो भी कंट्रोल सेटिंग्स होंगे, आपके जो भी कस्टम हड होगा, वो पूरा का पूरा सेटिंग आपके अकाउंट में अपलोड हो जाएगा। फिर जब भी आपको अपने पुराने कस्टम हड या फिर कंट्रोल सेटिंग्स चाहिए होंगे ना, तो आपको बस यहाँ आके डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सारे के सारे पुराने सेटिंग्स डाउनलोड हो जाएंगे। एंड यहाँ पे इसके ऊपर एक और चीज है, ऑटो डाउनलोड रिकमेंड सोर्सेज, तो इसको आपको हमेशा ऑफ ही रखना है, क्योंकि अगर आप इसे ऑन रखोगे ना तो जो भी एक्सपेंशन पैक होता है ना वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होता रहेगा एंड फिर आपका पूरा डेटा खत्म हो जाएगा। अब इसका जो दूसरा सेटिंग है वो गेम खेलने के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है एंड वो है सेंसिटिविटी। अभी मैं आपको आपके फोन के हिसाब से एक बेस्ट सा सेंसिटिविटी बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात करें जनरल सेंसिटिविटी की, देखो मेनली यही आपके डिवाइस में टच रिस्पॉन्स को कंट्रोल करता है। अगर आप इसे जरूरत से ज्यादा रखोगे तो आप अपने कैरेक्टर का मूवमेंट ही कंट्रोल नहीं कर पाओगे एंड अगर आप इसे कम करोगे तो आपका कैरेक्टर का मूवमेंट बहुत ही ज्यादा स्लो होगा। तो परफेक्ट सेंसिटिविटी के लिए अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है ना तो इसे आपको 97 से 100 के बीच में रखना है एंड अगर आपके पास एक सिक्स जीबी रैम का फोन है तो आपको इसे 93 से 95 के बीच में रखना है एंड वहीं अगर आपके पास एट जीबी या फिर उससे ज्यादा रैम का फोन है तो आपको इसे 90 के आसपास रखना है। अब इसके बाद रेड डॉट की बात करें तो इसे आपको लो एंड डिवाइस में 95 के आसपास रखना है एंड अगर आपके पास सिक्स जीबी या फिर उससे ज्यादा रैम वाला फोन है तो आपको इसे 90 के आसपास रखना है। एंड इसके बाद टू एक्स स्कोप की बात करें तो इसकी सेंसिटिविटी फोर एक्स स्कोप के कंपेयर ज्यादा होती है, तो इसे लो एंड डिवाइसेस में 90 के आसपास रखनी है एंड सिक्स जीबी या फिर उससे ज्यादा रैम वाले फोन्स में आपको इसे 85 से 90 के बीच में रखना है। अब इसके बाद फोर एक्स स्कोप की बात करें तो इसे आपको लो एंड डिवाइसेस में 100 रखनी है एंड सिक्स जीबी या फिर उससे ज्यादा रैम वाले फोन्स में आपको इसे 95 पे रखना है। अब नेक्स्ट स्नाइपर स्कोप की बात करें तो देखो स्नाइपर जो होते हैं ना वो फुल कंट्रोल पे वर्क करते हैं, तो अगर आप इसे ज्यादा रखोगे ना तो स्नाइपर्स को आप अच्छी तरह से कंट्रोल नहीं कर पाओगे, तो इसीलिए आपको इसे 50 के आसपास रखनी है। अब इसको जो लास्ट में फ्री लुक है ना इसे आपको जीरो पे ही छोड़ देना है। अब हमारा थर्ड सेटिंग है थ्रोएबल्स को लेकर। यहाँ पे आपको तीन सेटिंग्स मिल जाती है एंड ये तीनों सेटिंग्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करें ग्रेनेड स्लॉट की तो इसे आपको हमेशा डबल स्लॉट पे ही रखना है। डबल स्लॉट पे रखने से आपको ग्लोअल एंड ग्रेनेड की एक अलग अलग बटन मिल जाएगी। अगर आप इसे सिंगल स्लॉट पे रखते हैं ना तो आपको ग्रेनेड, ग्लोअल, बॉनफायर ये सभी के लिए एक ही बटन मिलेगी, जिससे कि इंटेंस सिचुएशंस में ना बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे एंड आप ग्लोअल लगाने की जगह ना आप वहाँ पे ग्रेनेड या फिर लैंडमाइन लगा दोगे। तो इन सारी कंफ्यूजन से बचने के लिए आपको इसे हमेशा डबल स्लॉट पे ही रखना है। अब इसके नीचे जो ग्लोअल स्मार्ट थ्रो वाला बटन है ना ये खासकर न्यू प्लेयर्स के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल है।
अगर आप एक न्यू प्लेयर हो ना तो इसे आपको जरूर से ऑन रखना है, क्योंकि इसे ऑन करने के बाद आपको ग्लूवाल लगाने के लिए सिर्फ एक ही बार ग्लूवाल वाले बटन पे टैप करना पड़ेगा, जिससे कि आपका ग्लूवाल का स्पीड काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे इसके नीचे एक और सेटिंग है परमानेंट ग्लूवाल बटन का, इसे आपको भूल के भी ऑन नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इसे ऑन रखोगे ना तो अगर आपके पास ग्लूवाल नहीं भी होगा ना तो वहां पे भी ग्लूवाल का आइकन शो करेगा, जिसकी वजह से ना अगेन आपको बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होगी। कई बार आपके पास ग्लूवाल नहीं होगी बट फिर भी जब ये आइकन शो करेगा ना ग्लूवाल का तो आपको लगेगा कि आपके पास ग्लूवाल है एंड आप वहां पे फाइट लेने चले जाओगे, तो इसलिए इसे आपको हमेशा ऑफ ही रखना है। अब हमारा फोर्थ सेटिंग है ऑटो पिकअप का, इसे आपको डिफॉल्ट से फास्ट पे सेट कर देना है एंड यहाँ पे इसके नीचे जो भी ऑप्शन है इन सभी को आपको ऑन कर देना है। अब इसके बगल में जो प्रायोरिटी का सेक्शन है ना, इसे आपको किस तरह से सेट करना है मैं आपको पूरी अच्छी तरह से बता देता हूँ। सबसे ऊपर रखना है आपको वेपन को, यानी कि कहीं पे भी जब आप लूट करोगे ना तो सबसे पहले आपके हाथ में गन आएगी। अब फिर इसके नीचे आपको रखना है आर्मर एंड बैकपैक, फिर उसके नीचे एमओ, फिर अटैचमेंट्स एंड फिर मेडिकेट। अब यार मेडिकेट्स में ना आपको यहाँ पे एक और चीज मिल जाती है इनके नंबर्स को एडजस्ट करने का। तो सबसे पहले नॉर्मल मेडिकेट को आपको ज्यादा से ज्यादा तीन चार पे सेट करना है एंड उसके बाद जो सुपर मेडिकेट है ना उसे आपको आठ तक सेट कर देना है, क्योंकि फुल मैप में आपके पास जितना ज्यादा सुपर मेडिकेट होगा ना उतना ज्यादा आपको फायदा मिलेगा। एंड फिर इनहेलर्स को आपको मैक्स पे सेट कर देना है, जितने भी नंबर तक आपने सेट किया ना उतने नंबर तक मेडिकेट्स आपके बैग में ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएंगे। अब इसके नीचे आपको रखना है ग्रेनेड्स को, फिर स्पेशल इक्विपमेंट्स एंड लास्ट में event items. Full map and CS दोनों मोड्स के लिए ना आप इसी तरह से सेट कर देना। जब आप इतना कुछ कर दोगे ना तो आपका लूट करने का स्पीड काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। और फिफ्थ नंबर पे मैं आपको दो ऐसे सेटिंग्स बताता हूँ जिसे ऑन करने के बाद ना आप काफी आसानी से एनिमीज को स्पॉट कर पाओगे। सबसे पहला है वाइब्रेशन। तो वाइब्रेशन सेक्शन में आके सबसे पहले आपको इसे ऑन कर देना है एंड यहाँ पे ना आपको सिर्फ फुटस्टेप को ही ऑन रखना है, जिससे कि अगर आपके आसपास कोई भी एनिमी आ गया ना तो आपका फोन वहां पे वाइब्रेट करेगा, तो आपको वहां पे एनिमी का लोकेशन पता चल जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको ना सिर्फ फुटस्टेप को ही ऑन रखना है, इसके नीचे बाकी जितने भी सेटिंग्स है ना इन्हें आपको ऑफ ही रखना है। अगर आप सभी सेटिंग्स को ऑन रखोगे तो आपका फोन एक वाइब्रेटर जैसा बन जाएगा यार, आपका फोन गेम खेलते टाइम पूरा वाइब्रेट ही होता रहेगा। अब इसके बाद आपको डिस्प्ले में आके सबसे नीचे गनशॉट अलर्ट को हमेशा ऑन ही रखना है। जब आप गनशॉट अलर्ट को ऑन करोगे तो आपके आसपास अगर कोई भी एनिमी फायर करता है ना तो उस डायरेक्शन में आपके स्क्रीन के ऊपर बुलेट का एक अलर्ट मार्क शो करेगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि एनिमी किस डायरेक्शन से फायर कर रहा है। अब यार हमारा अगला सेटिंग है फ्री लुक का। तो कंट्रोल्स में आके आपको फ्री लुक को ऑन कर देना है। अगर आप इसे ऑन रखते हो ना तो आपको किसी भी डायरेक्शन में देखने के लिए आपको अपने कैरेक्टर को उस डायरेक्शन में घुमाना नहीं पड़ता है। जैसे कि लैंडिंग करते टाइम आप फ्री लुक बटन की मदद से पीछे देख पाओगे कि कितने बंदे आ रहे हैं एंड आपका कैरेक्टर सामने लैंड करता रहेगा। तो खासकर रैंक पुश करते टाइम ना एनिमीज को स्पॉट करने के लिए ये चीज बहुत ही ज्यादा हेल्प करती है। अब हमारे जो सेवन सेटिंग है इसे ऑन करने के बाद आपको ये पता लग जाएगा कि आपके टीममेट्स के पास क्या क्या लूट है। हम जब भी अपने टीममेट से कोई भी लूट आइटम मांगते हैं ना तो वो हमें झूठ बोल देते हैं कि उनके पास नहीं है। तो इस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपके टीममेट्स आपसे झूठ नहीं बोल पाएंगे। तो इसके लिए आपको बीआर स्कोरबोर्ड को ऑन कर देना है एंड इसके नीचे आप इसे होल्ड पे सेट कर देना। अब जब भी गेम खेलते टाइम आप अपने टीममेट्स के नाम के ऊपर लॉन्ग प्रेस करोगे ना तो उनके पास जो भी लूट आइटम्स है ना, कौन सी गन है, कितने ग्रेनेड्स है, कितने मेडिकेट्स है, इन सभी का आपको पता चल जाएगा।
तो है ना ये कमाल की चीज। अब इसके बाद अगर आपका फोन लैग होता है ना तो इसके लिए मैं आपको काफी सारे सेटिंग्स बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको रिकॉर्डिंग के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आपका रिप्ले ऑन है ना तो इसे आपको जल्दी से ऑफ कर देना है, क्योंकि इसकी वजह से जब आप गेम खेलते हैं ना तो आपका गेम बैकग्राउंड में रिकॉर्ड होते रहता है Free Fire में, जिससे आपके प्रोसेसर पे काफी ज्यादा लोड पड़ता है। तो इस सेटिंग को आपको ऑफ ही रखना है। अब इसके बाद आपको एफ एफ मैक्स के सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे जो भी सेटिंग्स है ना इन्हें आपको लेफ्ट साइड में सेट कर देना है। इससे आपका Free Fire मैक्स एक नॉर्मल Free Fire जैसा बन जाएगा। अब इतना करने के बाद आपको डिस्प्ले सेक्शन में आके ग्राफिक्स को स्मूथ या फिर स्टैंडर्ड पे ही रख के खेलना है। एंड इसके नीचे जो एफपीएस है ना इसे आपको हमेशा हाई ही रखना है। अब अगर आपको लैग फिक्स के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो आपको I button, description and end screen में एक वीडियो मिल जाएगी, उसे आप जरूर से देख लेना। अब हमारा नाइन्थ सेटिंग है एम प्रिसीजन का। देखो इसी की वजह से हमारा एम एनिमी के बॉडी पे कनेक्ट होता है एंड हम उसे हेडशॉट या फिर बॉडी शॉट मार पाते हैं। यहाँ पे आपको तीन सेटिंग्स देखने को मिलते हैं, default, precision scope and full control. तो आपको इसे हमेशा डिफॉल्ट पे ही रखना है, क्योंकि डिफॉल्ट पे ही आपका एम सबसे ज्यादा एंड सबसे आसानी से कनेक्ट होता है। अब टेंथ सेटिंग में देखो रन मोड में ना यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, क्लासिक, ड्रैग एंड मिक्स्ड। अगर आप इसे क्लासिक पे रखते हैं तो दौड़ने के लिए रनिंग का एक बटन मिल जाता है, जिस पे टैप करने के बाद आपका कैरेक्टर भागने लगता है। एंड वहीं अगर आप इसे ड्रैग पे रखते हैं तो दौड़ने के लिए आपको जॉयस्टिक का बटन पूरा ऊपर की तरफ खींचना पड़ेगा। एंड अगर मिक्स्ड भी होता है तो वहां पे आपको दौड़ने के लिए एक बटन भी मिल जाता है एंड साथ ही आप जॉयस्टिक को ड्रैग करके भी भाग सकते हो। तो यहाँ पे इसे आपको हमेशा क्लासिक पे ही रखनी है, क्योंकि अगर आप इसे ड्रैग या फिर मिक्स्ड पे रखोगे ना तो आपको बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होगा एंड मूवमेंट करने में आपको काफी ज्यादा दिक्कत आएगी। एंड व्हीकल कंट्रोल्स को आपको हमेशा 200 पे ही रखना है, क्योंकि 200 से व्हीकल को कंट्रोल करना काफी ज्यादा ईजी होता है एज कम्पेयर्ड 100। तो यार ये थे कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग जिसे अगर आप इस तरह से रखते हो तो आपको बहुत ही ज्यादा हेल्प मिलेगा गेम खेलते टाइम। अब सरप्राइज की बात करें तो देखो जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे यूट्यूब पे 2 लाख की फैमिली कंप्लीट हो चुकी है। तो इस मौके पे मैं सोच रहा हूँ कि आप सभी के लिए क्यू एन ए वीडियो बनाने का एंड साथ ही कुछ गिव अवे करने का। तो इसके लिए आप सभी लोग इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में आप अपने UID and in game name के साथ जो भी क्वेश्चंस मेरे से पूछना चाहते हो वो पूछ सकते हो। और यूट्यूब एंड Instagram पे भी मैं एक पोस्ट डाल दूंगा, उसके नीचे भी आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हो। तो एक सप्ताह के बाद आप लोग जो भी क्वेश्चंस मेरे से पूछेंगे उनका जवाब मैं क्यू एन ए वीडियो में दे दूंगा। अब अगर आपको लैग फिक्स करने की वीडियो चाहिए तो आप लेफ्ट वाली वीडियो को देख सकते हैं एंड वहीं अगर आपको रैंक पुश करने की वीडियो चाहिए तो आप राइट वाली वीडियो को देख सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कर देना एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर देना। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।